आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी में Lohri aur MakarSakranti कैसे मनाई है, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूँ कि हम लोग किस तरह से मनाया करते थे और क्या-क्या हंगामे और क्या-क्या तैयारियाँ हुआ करती थी। एक्चुअली मैं हांसी में अपने नानके में रहा हूँ ज़्यादा, तो मुझे अपने बचपन के वो नानके वाले दोस्त याद आ रहे हैं। हम सब लोग कम से कम एक महीना पहले तैयारियाँ शुरू कर दिया करते थे और इन तैयारियों को शुरू करने में सबसे बड़ा हाथ होता था हमारे सीनियर दोस्तों का, बड़े भाइयों का। और ये लोग थे सिंटू, अनिल, लवली और राजू। राजू दो हुआ करते थे, राजू साबुन वाला शायद <clears throat> और दूसरे एक और थे राजू भाई हमारे। तो ये लोग एक महीना पहले हमसे तैयारियां शुरू करवा दिया करते थे और हम लोग चल पड़ते थे घरों में, गलियों में बोरी लेकर मांगने। आ, ये सब बातें बताते हुए मुस्कुरा इसलिए रहा हूँ क्योंकि सारे के सारे फ्लैशेस सामने आ रहे हैं और बाई चांस अगर ये सारा वीडियो बचपन के उन दोस्तों ने सुन लिया तो वो भी हंसेंगे। तो हाँ, बता रहा था कि हम लोग अपनी गली के अलावा जब आसपास की गलियों में जाया करते थे तो थोड़ा डरते थे कि भाई आ, गली में घुसने नहीं देते थे। उसके अलावा अगर बाय चांस किसी ऐसे मोहल्ले में चले भी गए तो वहाँ से हम लोग लुट पिट के आते थे। छीनना छीन लिया जाता था हमसे सारा सामान और फिर होता था झगड़ा। आ, हम अपने सीनियर्स को बताते थे तो वो फिर वहाँ जाकर बस चलिए इससे आगे चलते हैं। तो हमें जो चीज़ें मिलती थी उनमें कुछ कैश भी होता था और वो सारा कैश हम लोग इसलिए भी इकट्ठा किया करते थे क्योंकि सिर्फ़ और सिर्फ Lohri ही नहीं मनाई जाती थी। Lohri के अलावा जो चीज़ें होती थी वो स्पेशली हमारे मोहल्ले में होता था और वो होता था वीसीआर को लेके आना। अब ये वीसीआर की याद आपको अगर आई हो तो आप लोगों ने भी अपने मोहल्ले में रहते हुए चीज़ें ग्रुप्स में देखी होंगी। तो क्योंकि दो त्यौहार इकट्ठे होते थे, जिस दिन Lohri होती थी रात के बाद रात बीतते ही अगले दिन सुबह MakarSakranti होती थी। तो Lohri को पहले याद कर लेते हैं। Lohri का मंज़र कुछ यूँ होता था, हमारी गली में एक चौक होता था और हालांकि वो अभी आज भी कायम है। उस चौक में आ, एक मजमा सा लग जाता था। कुछ बुज़ुर्ग औरतें जो उस मोहल्ले में रहा करती थी वो सारी की सारी <clears throat> हमें इंस्ट्रक्शन देती थी कि नहीं, हमारे घर के सामने नहीं बैठना, इधर नहीं बैठना, इधर नहीं बैठना। तो फिर हम लोग जिस तरह से भी जैसे भी करके एक गोल दायरा बना करके और हाँ, मैं बता दूँ कि हम लोग वो सारी Lohri जो एक महीने तक इकट्ठा किया करते थे, वो रखते कहाँ थे। हमारे मोहल्ले में ही, मतलब हमारी गली में ही एक नोरा था जिसे हम खोला कहते थे। वहाँ एक बेरी का पेड़ भी था जिसके बेर इतने मीठे हुआ करते थे कि आज भी अगर उसे याद करता हूँ तो मुँह में पानी आ जाता है। तो वहाँ हम लोग एक महीने तक वो अपना सारा सामान इकट्ठा किया करते थे और कई बार क्योंकि उसका पीछे से एक रास्ता था तो कई बार वो चीज़ें चोरी भी हो जाती थी। होता कुछ नहीं था, गोसे, लकड़ियाँ या कुछ जो अमीर घर होते थे वो मोटी लकड़ी दिया करते थे। तो इस तरह से वो सारी चीज़ें हम उसमें इकट्ठा करते थे और वहीं हम लोग कंचे भी खेला करते थे और वहीं हम लोग बेर भी तोड़ा करते थे। बात कर रहा था Lohri की। तो Lohri का दिन और हम लोग शाम को जब इकट्ठा हो जाया करते थे तो हमारे पास कुछ कैश बच जाता था और उस कैश से हम लोग रात को ही ऑर्डर दे दिया करते थे उसे। जो उस एरिए का जाना माना वीडियो पार्लर वाला था, वो हमें वो सारी रात के लिए वो दे दिया करता था। शायद पाँच सौ रुपये या चार सौ रुपये ऐसा ही कुछ होता था, जिसमें वो हमें चार फ़िल्में देता था, वीडियो कैसेट्स देता था। अच्छा, वो फ़िल्में हमारी फ़रमाइशों की होती थी। तो जहाँ तक मुझे याद आ रही हैं कुछ फ़िल्में, वो थी तेरी मेहरबानियाँ, लैला मजनू, प्यार झुकता नहीं और ख़ानदान। चार कैसेटें सारी रात में हम सब लोग वो देख लिया करते थे। और हाँ, Lohri की बात हो रही थी ना, तो Lohri के बारे में बताता चलूँ। Lohri जब जलती थी, क्योंकि ये गुड़, मूंगफली, revdi और फुल्ले, जिसे हम popcorn कहते हैं, फुल्ले का त्यौहार है तो सभी लोग ये तो चढ़ाया ही करते थे क्योंकि इससे तो पूजा होती है। और उसके बाद सारी रात हम लोग फ़िल्में देखते थे और सुबह जब होती थी, हाँ रात को एक और चीज़ होती थी, मैं बताना भूल गया। जब भी गली में किसी के घर पे नई शादी होती थी या कोई बच्चा पैदा होता था, वहाँ हम देखते थे कि वो आ, कुछ ख़ास तरह का सामान पूजा में लाया करते थे और वहीं चरखे भी जलाए जाते थे। अब कुछ चरखे नए होते थे और कुछ पुराने। नए क्यों समझ में नहीं आता था, लेकिन पुराने समझ में आता था कि जो बुज़ुर्ग औरतें चरखे काटते काटते छोड़ देती थी इस काम को, तो उनके चरखे पड़े पड़े शायद ख़राब हो जाते होंगे, टूट जाते होंगे और बेमानी हो जाते होंगे, तो वो वहाँ जला दिए जाते थे, रख दिए जाते थे।
ये था वो मंज़र जो मुझे पूरा का पूरा फ्लैशबैक में वो सब याद आ रहा है। फिर सांस ले लूँ, सारी चीज़ें एकदम से याद आ रही हैं। फिर फ़िल्म देखते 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 जब सुबह की पहली भोर फटती थी तो जो बुज़ुर्ग लोग होते थे वो रात को सारी रात नहीं बैठते थे, हम जैसे लफंगे ही सारी रात बैठते थे। तो वो चले जाया करते थे और हम लोग अभी फ़िल्म ख़त्म करने वाले होते थे या कर चुका होते थे, वो आते थे और सगले अपने पानी से भरे हुए उसी बुझी हुई गर्मा गर्म अंगारों पे वो रख देते थे, क्योंकि उनको नहाना होता था, पानी गर्म करना होता था। और कुछ पड़ोस वाले हमारे जो कभी शक्करकंदी या आलू ये सब ला के वहाँ पे रख देते थे और ये भुनने का इंतज़ार करते थे। उसके बाद हमें नहीं पता कब वीसीआर वाला वीसीआर ले जाता था, कब वो आलू निकल जाते थे, शक्करकंदी निकल जाती थी। हमें तो बस इतना पता है कि अगले दिन सुबह संक्रांति होती थी और हम लोग छतों पर पहुंच जाया करते थे और हमारी बगैर ब्रश किए, बगैर नहाए धोए सिर्फ ऊपर ही निगाह होती थी, क्योंकि हमें सिर्फ़ और सिर्फ पतंगें ही नज़र आती थी। और पतंगों की वो दीवानगी, आप बिलीव करें कि सारा दिन अगर कोई छत से ना भी आवाज़ देना तो हम लोग छत पे ही रहते थे, लेकिन आवाज़ आती थी क्योंकि उनको लगता था कि नहीं भाई, उनका बेटा सुबह से गायब है। तो ये मंज़र रहता था। और अब संक्रांति की बात आ गई है तो फिर बता दूं कि हाँ, हमें ज़बरदस्ती नहलाया जाता था, ज़बरदस्ती हमें आ, ये कहा जाता था कि नहीं पाप लगेगा। और उस दौर में हम लोग ना, मतलब मैं चालीस साल पुरानी बात कर रहा हूँ, पैंतीस साल पुरानी बात कर रहा हूँ, तो उस टाइम पे हमें ना इन चीज़ों का थोड़ा डर भी रहता था कि नहीं आ, अगर बड़े कह रहे हैं कि पाप लगेगा तो लगेगा, हम तो फेल भी हो सकते हैं। तो ये सब चीज़ें फिर याद आती थी और हम लोग <clears throat> नहा लिया करते थे। नहाने के बाद कुछ भी पेट में डाला और चढ़ गए छतों पर। और छत पे चढ़ने के बाद पतंगे, और पतंगों में अब मैं बता दूं आपको कि पतंगों में भी क्या होता था। हमारे मोहल्ले के अंदर कुछ पतंगबाज थे जिनकी पतंगों से लोग डरते थे और वो पतंग देखते ही पहचान जाया करते थे कि ये बंदा उड़ा रहा है, तो इससे अपनी पतंग नहीं कटवानी। हमारे मोहल्ले में जो लोग थे, गुरुद्वारे की बैक साइड में भाटिया साहब थे, जो पतंग उड़ाया करते थे। और हमारे आगे जाएं घर से तो लाटू एक हुआ करता था, उसके घर के साथ एक लीला जो कि उस टाइम पे कहते थे चमार था। अब हमें ये शब्द इस्तेमाल करते हुए भी एक अपने आप पर या अपनी नासमझी पर या अपने बचपने पर एक हंसी आती है, शर्म आती है कि उस वक्त ये सब चीज़ें हमारे जब बड़े हमें कुछ चीज़ बताते हैं, सिखाते हैं तो हमें वही चीज़ें फ़ॉलो करनी पड़ती हैं। तो वो और पीछे दो तीन गलियां छोड़ के एक और शख्स होता था, वो हमारे से थोड़ा बड़ा होता था, उसका नाम था खोपड़। और वो बंदा आला पतंगबाज था। हम लोग इन पतंगबाजों से डरा करते थे। हाँ, एक दौर ऐसा भी आया कि कभी हमारा भी नाम हुआ, लेकिन ये वो दौर था। और सुबह की पहली किरण और शाम का सूर्यास्त, इस दौरान ये सब ये सब चीज़ें चलती रहती थी। तो ऐसा कुछ होता था हमारा वो पूरा का पूरा संक्रांति वाला दिन। लेकिन जो चीज़ें मैं मिस कर रहा हूँ वो मुझे वो लोग बताएंगे जो इस वीडियो को देख रहे हैं, क्योंकि वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को आपका बचपन जब याद आएगा तो आपको कहीं ना कहीं मजबूर होना पड़ेगा उन चीज़ों को लिखने के लिए, और आप बताएंगे मुझे कि केशव भाई कुछ चीज़ें हैं जो आप भूल रहे हैं या कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम ऐसे नहीं ऐसे करते थे। तो मैं तो बस उसी इंतज़ार में हूँ। और जितने लोगों का मैंने नाम लिया है वो सब मेरे संपर्क में नहीं है। हाँ, मैं कुछ लोगों का नाम और ले लूँ जो मेरे बचपन के दोस्त थे, उनमें तो मैंने बताया नहीं, मैंने सभी सीनियर्स के नाम लिए ना। जो मेरे साथ के थे वो थे मेरे सामने वाले घर में शालू, मोनू, राजू, संजू, कुकू, केशु और और पीछे अगर जाऊं तो एक और था राजू जो इस दुनिया से बहुत पहले चला गया, और फिर उसका बड़ा भाई डेऊ, और फिर हमारा जिससे मेरा अभी भी राब्ता है वो है लवली, और इधर छोटा पप्पू और एक बड़ा पप्पू हमारी गली में दो पतंगे उड़ाने वाले थे। और हाँ हाँ एक चीज़ और कि हमारी गली में आ, कुछ पतंगें लड़कियां भी उड़ाया करती थी। और उसके अलावा छोटे बच्चों में मैं नाम बता दूं तो नोनी, विक्की, और विक्की एक और था जिसके पिताजी की चाय की दुकान थी, और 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 याद नहीं आ रहे हैं, लेकिन रजत, रवि, ऐसे कुछ बच्चे थे। तो ये वीडियो देख ये वीडियो में नाम लेने का यही पर्पज़ है कि जब ये सब लोग देखेंगे जब ये सब लोग देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये याद करेंगे कि हमारा बचपन भी ऐसा था, हम अपने बचपन को वापस से देख रहे हैं। तो बस हमारी मकर और संक्रांति ऐसी होती थी, आप लोगों की कैसी होती थी ये ज़रूर बताइएगा। हालांकि मैं और बहुत कुछ बताना चाहता हूँ लेकिन वीडियो लंबा हो जाएगा। शुक्रिया।